बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। आप सभी सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान प्राण पिया हृदयेश्वर प्राणेश्वर आपके नूरी कोमल चरणार बिंद में कोटान कोट प्रणाम जी। श्री कृष्ण त्रिधा लीला फिर से शुरू हुई और सरलतम तरीके से आज उसका थर्ड डे है सुंदर साथ जी, यानी कि तीसरा दिन। आइए चलते हैं अति सुंदर फैक्ट्स की तरफ भी कि क्या क्या पिया जी श्री कृष्ण त्रिधा लीला के माध्यम से धनी जी के आवेश, धनी जी के जोश, कौन कौन सी शक्तियों से हमारा इंट्रोडक्शन करवा रहे हैं, उन पे चलेंगे। सबसे पहले फाइव मिनट्स का प्री कैप करेंगे, रीकैप करेंगे एक्चुअली जो पीछे हो चुका है ना सुंदर साथ जी बताएँगे, क्विकली हैंड रेस करेंगे। ब्रज में सखियों के अंदर कौन कौन सी शक्तियाँ थी? फास्टेस्ट फिंगर्स वाला करेंगे सुंदर साथ जी। ब्रज में सखियों के अंदर कौन कौन सी शक्तियाँ थी? वेरी गुड, अति सुंदर। दीप्ति जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। <clears throat> व्रज में सखियों के अंदर, गोपियों के अंदर ब्रह्म सृष्टि की आत्मा होती और कुमारिकाओं के अंदर ईश्वरी सृष्टि की आत्मा होती। और व्रज में श्री कृष्ण जी का जो तन था उसमें राज्य का आवेश और जोश भी था।
और साथ में आत्म किन की थी?
आत्मा अक्षर ब्रह्म, अक्षर ब्रह्म की आत्मा थी।
जी बिल्कुल सही। सब क्या हम तन परम धाम से लेकर आए थे या योग माया से लेकर आए थे तन? तन कहाँ,
तन योग माया से।
तन कहाँ के थे? यहाँ ब्रज में कहाँ के तन थे?
तन तो यह काल माया के थे ना।
बिल्कुल सही, अति सुंदर। और जीव कहाँ से लेकर आए थे हम?
और जीव तो उच्च कोटि के जीव थे।
बहुत सुंदर, उच्च कोटि के काल माया के ही जीव कहीं और पैदा नहीं हो सकता, जीव केवल काल माया में ही बनाए जाते हैं और यहीं पर लय भी हो जाते हैं हर बार। बस इस बार कुछ स्पेशल हुआ, इस बार उन जीवों को अखंड कर दिया गया। ब्रज के टाइम फर्स्ट टाइम Rajji ने ऐसा किया था, आज तक कभी नहीं हुआ था। अति अति सुंदर। अच्छा एक बात बताएँगे अब कि ब्रज की लीला कितने समय तक चली? कितने समय प्रेम, कितने समय वियोग? ब्रज की लीला कितने समय तक चली?
हाँ जी डिंकल जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। ग्यारह साल अ, ब्रज प्रेम लीला थी, ब्रज लीला थी और बावन वियोग था।
बहुत सुंदर। ग्यारह दिन की प्रेम लीला, बावन दिन वियोग। क्या विरहा कभी हुआ था? कोई सुंदर साथ बताएँगे क्या वियोग विरहा में ट्रांसफॉर्म हुआ था? कब हुआ था? यदि हुआ था तो कब हुआ था, नहीं हुआ था तो नहीं बोल देंगे। हाँ जी डिंकल जी प्रणाम जी।
अ, वीर नहीं था, वियोग ही था। जब वीर रास में गए तब वी- वीर प्रेम में आया।
जी बहुत सुंदर। क्या वियोग विरहा में परिवर्तित हो पाया था, या वियोग के विरहा में परिवर्तित हुए बिना ही तन छोड़ दिए थे हमने? क्या विरहा का वियोग बना, चाहे कुछ क्षणों के लिए ही बना हो, या उसके बिना ही तन छूट गए थे हमारे? हाँ जी शारदा बेन प्रणाम जी।
प्रणाम जी। विरह के विरह के बाद तन छूट गई थी।
जी बिल्कुल सही। जो वियोग है वो विरहा में परिवर्तित हुआ, बावनवें दिन परिवर्तित हुआ। कुछ क्षण के लिए इतना प्रचंड विरहा आया कि तन ही छोड़ दिए, इतना तेज विरहा आया कि तन छोड़ दिए। विरहा के बिना तन नहीं छोड़े जा सकते। पहले तो वियोग वियोग में समय कटता जा रहा था, पर जैसे ही बावनवें दिन जोर पकड़ा विरहा, वियोग ने, वो विरहा में परिवर्तित हुआ और हमारे तन छूट गए। अच्छा एक बात और बताएँगे सुंदर साथ जी, जब हमने तन छोड़े तो सबसे पहले तन छोड़कर कौन गया? बहुत ध्यान से सोचिएगा। सबसे पहले यहीं पे तन रह गया हो, वो कौन गया? बहुत ध्यान से, कौन गया? जी चंद्रिका बेन प्रणाम जी।
जब बांसुरी की आवाज सुनी तो सबसे पहले काल माया से तामसी सखियाँ चली गई अपना तन छू।
जी तामसी सखियाँ, बिल्कुल सही। मैंने थोड़ा ट्विस्ट किया इस प्रश्न को। सखियों में से सबसे पहले तामसी सखियाँ गई, पर उनसे भी पहले कौन गया? सबसे पहले कौन गया? ध्यान से सोच के बताइए। बिल्कुल सही बताया था आपने, सखियों में से तामसी सखियाँ गई, फिर से हैंड रेज करेंगे, उनसे भी पहले कौन चला गया? अरे वाह, विदुर भैया प्रणाम जी।
प्रणाम जी। सबसे पहले तो Krishna जी चले गए थे ना तन छोड़ के। जी प्रणाम जी।
बिल्कुल सही, सबसे पहले धामधनी पहुँच गए वहाँ से, पर आपने उत्तर बिल्कुल सही दिया था, मैंने ही ट्विस्ट किया था सुंदर साथ जी। हाँ जी, सबसे पहले तो Krishna जी चले गए। अभी कुछ पल बीते थे, कितना समय एग्जैक्टली नहीं, इतने मिनट्स इतने सेकंड, कितना समय उन्होंने स्पेंड किया था? उन्होंने ये एग्जाम्पल दिया था कि मैंने जैसे ही बांसुरी कि कौन सी बात थी ये सुंदर साथ जी, ये बहुत सुंदर बात है, इसको कभी नहीं भूलना हमने। उन्होंने कहा मुझे वो वियोग तुम्हारा किसके बराबर लगा, मैंने तो बस आते ही बांसुरी मुख पे लगाई थी।
मुझे इतना भारी लगा तुम्हारा वियोग। कौन सी ये प्यारी सी बात है, याद है किसी सुंदर साथ को? अरे वाह, प्रफुल्ला बेन प्रणाम जी।
प्रणाम जी। उन्होंने कहा था कि मुझे कल्पों के समान वो क्षण लगी थी जब मैं बांसुरी बजाते समय पहुंचा ने तब।
बहुत सुंदर, अति सुंदर। क्योंकि हम सखियों ने जब बाद में उनके साथ आराम से बैठ के रास में बातें करेंगी ना, हम कहेंगे धाम धनी कहाँ चले गए थे, एक एक पल युगों के समान लग रहा था आपके बिना। तो धनी ने क्या कहा, मैंने तो खाली बांसुरी आके मुख पे लगाई थी, मुझे कल्पों के समान वो समय लगा। और सखियां पता है क्या कहती हैं, इंद्रावती जी कहती हैं, जैसे ही धनी ने अपने विरहा को हमारे विरहा से अधिक बताया तो उन्होंने दिल जीत लिया, हमारे सारे शिकवे मिट गए कि पिया हमसे इतना प्रेम करते हैं। अब सुंदर साथ जी आगे चलेंगे, किस प्रकार कैसे कैसे सर्कमस्टांसेस में क्या क्या हुआ कि हमने तन छोड़े थे, हम उसके बारे में सुनेंगे कैसे तन छोड़े थे। पर एक बार क्विकली सुंदर साथ जी बताएंगे कि कितने प्रकार, कितने प्रकार के ब्रह्मांड होते हैं, कितने प्रकार के ब्रह्मांड होते हैं, क्योंकि दो हफ्ते हो गए ना, कहीं भूल ना गए हो। हाँ जी डिंकल जी प्रणाम जी।
Pranam जी। अ, काल माया, योग माया, परमधाम।
बिल्कुल सही, तीन प्रकार के ब्रह्मांड, काल माया, योग माया, परम धाम। अब ये बताइए, अ, दीप्ति जी बताएंगी काल माया की स्पेशलिटी क्या होती है, जैसे कि द्वैत वो सब।
जी, काल माया में द्वैत की लीला है, वहां पे एक अ, जीव और माया की लीला है।
जी। और ये
और अद्वैत, हाँ, योग माया में जो अद्वैत की लीला कहते हैं उसको, उसमें अ, जो आ जो चैत अ, जो अ, क्या बोलते हैं उसको, जो ब्रह्म है वो अद्वैत जो ब्रह्म है वो अपनी अ, आनंद की अ, सखियों के साथ जो आनंद की लीला लीला करता है उसको अद्वैत की भूमि कहते हैं। और परम धाम में जो है वो स्वलीला अद्वैत है, वो एक ही पर ब्रह्म सभी के अंदर लीला करता है।
जी बहुत बहुत सुंदर। माया अप, अ, ब्रह्म अपनी चैतन्य माया के साथ जो लीला करते हैं वो योग माया अद्वैत और वो स्वलीला अद्वैत। एक डिफरेंस और था सब में कि वो वाला मैं पूछ रही हूँ कि काल माया में बनता भी है मिटता भी है, इसके बारे में कौन से सुंदर साथ जी बताएंगे? योग माया में कैसा होता है और परम धाम में कैसा होता है? काल माया में बनता भी है मिटता भी है, योग माया में कैसा होता है और परम धाम में कैसा होता है? जी डॉक्टर साहब प्रणाम जी।
बोलिए। ओके। काल माया के ब्रह्मांड में उत्पन्न भी होता है और जो उत्पन्न होता है नाश उसका अवश्य होता है। और युग माया के ब्रह्मांड में उत्पन्न तो हो सकता है लेकिन नाश नहीं होता है। और परम धाम में तो न उत्पन्न होता है न नाश होता है, वो तो सभी वही है। सुंदर सा।
बिल्कुल सही, प्रणाम जी, अति अति सुंदर। आइए अब आगे चलते हैं। तीन प्रकार के जो ब्रह्मांड हमने किए थे ना, उन पे एक नजर डालते हैं, क्योंकि हमने मन, चित्त, बुद्धि और अहंकार के बारे में सुना था पर उसको मैप नहीं देखा था सुंदर साथ जी। उनका एक बार नक्शे में जो बनाया गया ना उनको भी देख लेते हैं। ये देखिए, तो योग माया यानी अक्षर ब्रह्म के हृदय के अंतस्करण जिनको बोलते हैं, वो चार भाग होते हैं जिनको क्या कहते हैं, मन, चित्त, बुद्धि और अहंकार। और ये अहंकार ईगो नहीं होता, जैसे यहाँ पर ईगो होती है, योग माया में अहंकार नाम की कोई चीज नहीं होती। वो केवल जैसे मैं तो पिया जी की भी बोली जाती है, हक की मैं भी बोली जाती है, पर वो हक का ईगो नहीं होता। ईगो केवल काल माया में होती है। ये मैं खुद ही, ये अहंकार, ये काल माया की उपज है, यहीं पे नष्ट भी हो जाती है सुंदर साथ जी। तो ये मन, चित्त, बुद्धि और अहंकार, मन को क्या कहते हैं, अव्याकृत ब्रह्म, चित्त को कहते हैं सबलिक ब्रह्म, बुद्धि को कहते हैं केवल ब्रह्म, और सतस्वरूप ब्रह्म किसको कहते हैं, अहंकार स्वरूप जो होता है वो सतस्वरूप ब्रह्म। अब इनकी अपनी अपनी माया भी होती है, यानी शक्ति भी होती है जो इनके साथ, जैसे धनी जी के साथ सिंहासन पे आनंद अंग श्री श्यामा जी होती हैं, इसी प्रकार यहाँ पर इनकी माया भी सिंहासन पर विराजमान होती है इनके साथ। तो ये अव्याकृत ब्रह्म के साथ कौन होती है, इसको ऐसे याद रखेंगे, सत चिद आनंद और सच्चिदानंद। सत माया यानी सत रूप माया, सदरूप माया कहते हैं। सत के बाद क्या होता है, सत चिद, चिद्रूप माया, और फिर आनंद माया। और यहाँ पर हमने रास खेलनी है जाकर आनंद माया में। आनंद योग माया ने हमारे लिए पूरा रास का रास मंडल तैयार किया था। और इसको क्या कहते हैं, इसको सच्चिदानंद माया कहने की बजाय इसको मूल माया कहते हैं। ये सबका मूल है। तो इस प्रकार से ये होता है। और मन के भी आगे चार भाग होते हैं, स्थूल, सूक्ष्म, कारण और महाकारण। चित्त के भी चार भाग होते हैं, यानी सबलिक ब्रह्म के क्या क्या होते हैं, स्थूल, सूक्ष्म, कारण और महाकारण। अब ये देखिए कितनी सुंदर ये बात है कि इनमें कोई बॉर्डर लाइन नहीं है, यानी कि अव्याकृत ब्रह्म का जो महाकारण है, सबसे ऊपर वाला भाग है, वो सबलिक ब्रह्म का सबसे नीचे वाला यानी कि सबलिक ब्रह्म का स्थूल और अव्याकृत ब्रह्म का महाकारण एक ही है, दोनों एकाकार हुए हैं, दोनों एक ही हैं। जो लीला वहां पे, ऐसा नहीं जो वहां पे होती है वो यहाँ पे भी होती, कॉमन पार्ट है ये दोनों का, यानी कि ये फिनिश होता है और वो यहीं से स्टार्ट हो जाता है, इसी पार्ट से ही। ये आगे हम इनका विस्तार से भी समझेंगे कौन सी बहिश्तें कहाँ खंड हुई। और एक बात बहुत ध्यान देनी है, अभी तक ब्रज अखंड नहीं हुई है, ब्रज केवल हुई है ग्यारह साल बावन दिन की लीला के बाद। हम सब सखियां तन छोड़ छोड़ कर वहां पहुंच जरूर रहे हैं। कहां पर? ये केवल ब्रह्म में पहुंचे हैं हम सारे। ये बहुत ध्यान से देखिएगा सुंदर साथ जी, एक बात बहुत ध्यान देने वाली है यहाँ पर, कैसे और कहाँ पहुंचे हैं ये जरूर ध्यान से देखिए। ये देखिए, तो हम कहाँ पहुंचे? हम थे काल माया में, यहाँ इस ब्रह्मांड में थे। ग्यारह वर्ष बावन दिन तक लीला करके कौन कहाँ गया ये ध्यान देने वाली बात है। पहले श्री Rajji का करेंगे। श्री Rajji के तन का नाम क्या था? तन था काल माया का, नाम है श्री Krishna जी। उन्होंने जैसे ही आज वृंदावन में वो पहुंचे हैं, उन्होंने बलभद्र कल्याण जी सबको वापस भेज दिया, गाय बछड़ों सहित सारे ग्वाल बाल वापस जा रहे हैं। कौन सा समय है? गोधूली वेला उसको कहते हैं, यानी संध्या का समय है जब सारे पक्षी भी वापस लौट रहे हैं, ग्वाल बाल भी वापस लौट रहे हैं, गायें भी वापस लौट रही हैं। और Krishna जी ने आज क्या किया है, यहाँ बांसुरी बजाने की बजाय, ब्रज में बांसुरी बजाने की बजाय उन्होंने फटाफट कहाँ पहुंच गए? यहाँ केवल ब्रह्म में पहुंच गए। कौन पहुंचा? उनका तन नहीं पहुंचा। तन काल माया का काल माया में छोड़ना ही पड़ता है। उसके बाद क्या आता है? जीव। क्या उनका जीव केवल ब्रह्म में पहुंचा? नहीं पहुंचा। और उनके जीव का नाम क्या है? विष्णु जी का जीव। विष्णु जी के जीव में बहुत सारी विशेषताएं हैं जो हम बाद में करेंगे क्योंकि वो बहुत वास्ट टॉपिक है, इसीलिए फिलहाल आप यही समझिए विष्णु जी का जीव केवल ब्रह्म में नहीं पहुंचा। तो कहाँ गया विष्णु जी का जीव? क्योंकि ना तो वो नष्ट हो सकता है क्योंकि हमने वापस भी आना है। विष्णु जी के जीव का क्या किया गया? तो यहाँ पर ना सुंदर साथ जी, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर रही हूँ। यहाँ पर, यहाँ पे कारण प्रकृति होती है एक, बहुत बहुत ध्यान से करेंगे और धीरे धीरे करेंगे, डोंट वरी। यहाँ पृथ्वी लोक है, ये पृथ्वी लोक यहाँ पे बना हुआ है। यहाँ से तन छोड़ा, वो तो सीधा कौन गया यहाँ पे सुंदर साथ जी? तन तो काल माया में बिल्कुल नष्ट हो गया। आत्म अक्षर थी उनके अंदर, वो केवल ब्रह्म में पहुंच गई। जोश और आवेश पिया जी का था, वो भी केवल ब्रह्म में पहुंच गए। क्या जोश, आवेश और आत्म ही दिखाई दे रहे हैं वहां पे? नहीं नहीं, उनको वहां पर पहुंचते ही योग माया का नूरी तन। पहले काल माया के तन में थे, अब योग माया के नूरी तन उनको प्रदान कर दिया गया है। और ऑटोमेटिक श्रृंगार किया नहीं है किसी ने, वो तन के भाग ही श्रृंगार होते हैं सुंदर साथ जी। ऑटोमेटिक श्रृंगार सज के पिया रास बिहारी के रूप में इतने सुंदर दिखाई दे रहे हैं। अभी तो हमें दिखाई नहीं दे रहे, अभी तो हम काल माया में ही बैठी हैं, अभी तो हमने विरहा करके उनके पास पहुँचना है जैसे ही वो बांसुरी बजाएँगे। पर उनको एक पल भी नहीं लगा, ये सारी शक्तियाँ केवल ब्रह्म में पहुँची। कौन कौन सी शक्तियाँ? अक्षर ब्रह्म जी की आत्म और धनी जी का जोश और धनी जी का ही आवेश। धनी जी के जोश को अक्षर ब्रह्म जी का आवेश भी कहते हैं। दे आर इक्वल, एक ही बात है यदि हम कहें अक्षर ब्रह्म जी का आवेश या धनी जी का जोश। पर एक बात बहुत ध्यान देने वाली है, जब मेरे पिया का, जब बड़ी शक्ति प्रधानमंत्री जब होते हैं तब मुख्यमंत्री को प्रधान नहीं कहा जाता, तब उनको आवेश के नाम से नहीं पुकारा जाता। आवेश स्वरूप जब पिया जी का आवेश यहाँ पर होता है तब उसको जोश के नाम से ही पुकारा जाता है, पिया जी का जोश। जब वो नहीं आए होते हैं, कब वो नहीं आए थे वो भी हम करेंगे, उस समय उनको अक्षर ब्रह्म का आवेश कहकर सम्मानित किया जा सकता है सुंदर साथ जी। तो अभी उनको क्या बोलेंगे? पिया जी का आवेश, पिया जी का जोश और अक्षर ब्रह्म की आत्म और साथ में नूरी तन, ये समावेश हो चुका है, सिंगार सज चुका है, बस वो बांसुरी अपने होठों पे लगाने वाले हैं। उसके पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी उनका जीव कहाँ गया। तो यहाँ पर एक कारण प्रकृति होती है जहाँ सात शून्य का स्थान कहा जाता है सुंदर साथ जी। और कारण प्रकृति जो होती है, यहाँ होती है कारण प्रकृति। कारण प्रकृति सुंदर साथ जी जो होती है ना, वहाँ पर इसका बहुत प्यारा रोल पहले कभी नहीं हुआ आज तक ऐसा, पर इस जीव को, विष्णु जी के जीव को कारण प्रकृति में सुषुप्ति अवस्था में, सोने वाली अवस्था में सेव करके रख दिया गया। वाई टू सेव इट? क्योंकि इस, इनको अखंड करना है, अभी किया नहीं जा सकता। जब तक रास नहीं खेली जा रही, जब तक वो खेल कर कंप्लीट नहीं हो जाती, तब तक इनको अखंड नहीं किया जा सकता। और वो कोई छोटा समय नहीं था। यहाँ के अभी हम सुनते एक रात की रात्रि, एक रात्रि की लीला थी, एक रात की रास थी, पर यहाँ के हिसाब से वो लाखों वर्ष थे काल माया के हिसाब से। तो यहाँ पर समय बहुत सारा बीत जाता है, योग माया में एक रात ही बीती होती है और परम धाम में एक पल भी नहीं बीता होता। इस प्रकार समय का डिफरेंस होता है सुंदर साथ जी। टाइम जोन कितना डिफरेंस है। यहाँ पर सुबह हो रही है, इंडिया में अर्ली मॉर्निंग हो रही है, यूएसए में इस समय रात हो रही है, तो क्षर ब्रह्मांड में लाखों वर्ष बीत जाते हैं, योग माया में एक रात्रि बीतती है और परम धाम में एक पलक भी नहीं बीतती सुंदर साथ जी। इस प्रकार का टाइम जोन का डिफरेंस है वहाँ पे। तो अभी हमने श्री Krishna जी के बारे में सुना, अब श्यामा जी के पास जो जो शक्तियां थी, यानी कि राधिका जी का तन कब छोड़ेंगे वो, जैसे ही पिया जी केवल ब्रह्म में पहुंचकर, जैसे ही उनका एक पलक में श्रृंगार हो, श्रृंगार समेत वो नूरी तन धारण करते हैं, वहां पे होठों पे बांसुरी रखते हैं, बजाते हैं। सुंदरसाथ जी अब सखियों को क्या क्या होने लग जाता है वहां पे, जैसे ही पिया बांसुरी बजाते हैं, क्या बताएं सुंदरसाथ जी, इतना सुंदर वर्णन किया गया ना इस बात का कि क्या सखियों पे बीती है जब वो बांसुरी बजी है, क्योंकि बावन दिन का वियोग तो अंदर है ही, दिल में कुछ तो होता है कि किसी से रोज मिलने जाया करते थे, जिनसे इतना प्रेम हम किया करते थे, इतने दिनों से मिले नहीं है, कहीं गली में अपनी किचन की खिड़की से या फिर घर में घूमते घामते भी वो बाहर दिखाई दे जाता है तो heart goes out to him. ऐसा तो होता है कि दिल उसके पास ही है अभी भी, दर्द तो होता है अभी भी घर में रहते हुए, पर क्या करें, खुद ही तो बोल के आए हैं उनको, अब कुछ कह तो नहीं सकते ना कि अब बांसुरी बजा दिया करो। तब भी यही अहंकार लेके बैठी रही कि अपनी बात को पीछे कैसे ले ले, और आज तो हम अहंकार में डूबे ही पड़े हैं। कहते हैं सखियों के द्वारा घर को छोड़ते हुए इतना शोर हुआ है ब्रज में, इतना शोर हुआ है, सोचिए वो बांसुरी बज रही है और दिल को चीर रही है सखियों के, वो रह नहीं पा रही अब, क्योंकि कितने दिनों बाद बजी है। पहले तो रोज बजती थी तो नहीं रह पाते थे, अब प्रियतम की बांसुरी इतने दिन बाद बजी, अब कैसे रहा जाएगा। अब सुंदरसाथ जी अब ऐसे लग रहा है कि ये आत्मा निकल जाए इस शरीर से, अब यहाँ रहा नहीं जाएगा। सखियों के द्वारा कहते जब उन्होंने घर छोड़े हैं ना, इतना शोर हुआ ब्रज में, जैसे महाप्रलय जैसा शोर होता है ना, तन छोड़ छोड़ के जाना शुरू हो रही, कि, किधर भाग रही हैं सारी, वृंदावन की ओर भागना शुरू किया, क्योंकि हमारे प्रियतम तो वहीं बांसुरी बजाया करते थे। चित्त पूर्ण रूप से अक्षरातीत में लगा हुआ है, इसलिए उन्होंने लोग इतना शोर मचा रहे हैं ब्रज के इकट्ठे हो हो के कि क-, बांसुरी सबको सुन रही है। शेष ने सुनी, महेश ने सुनी, गणेश ने सुनी, सबने बांसुरी सुनी, पर कहते हैं जो असर हमारे पे हुआ, हमें ऐसा लगा मेरा नाम उस बांसुरी की धुन में है और हम उसी के धुन में रंगी हुई उसके पीछे पीछे आवाज के पीछे जाने की कोशिश कर रही हैं। वो सुंदरसाथ जी ऐसा तो लगेगा ही, पिया वृंदावन से ही तो उधर की ओर प्रस्थान किए थे, तो उधर जैसे ही भागना शुरू किया तामसी सखियों से तो रहा ही नहीं गया। तामसी सखियों पर माया का सबसे कम प्रभाव रहा है सुंदर साथ जी, आज तक तामसी सखियों पर सबसे कम प्रभाव रहा, इसीलिए वो खड़ी रही हर बार। जिस पे माया का प्रभाव नहीं होता है वही सबसे पहले तन छोड़ता है, उसी को विरहा सबसे पहले आता है, और वही सखियां होती हैं जो बल लेकर खड़ी भी रहती हैं। जब पिया उथले वचन कहेंगे, कैसी भी सिचुएशन आएगी, चाहे ब्रज में आएगी या रास में आएगी, they will be the first one to take the action कि हमें तन छोड़ना, विरहा सबसे पहले, तन छोड़ना सबसे पहले। और वहां पर उथले वचन सुनकर हमारे जैसे तो बेहोश हो गए थे, वो खड़ी रही और तामसी सखियों की ही इच्छा पूरी नहीं हुई। क्यों इच्छा पूरी नहीं उन-, हुई? बहुत सुंदर एक चौपाई लिखी गई है कि तामसी सखियां कारण बनी, मेजर कारण कि ये खेल दोबारा फिर से हमें काल माया में आना पड़ा ब्रज रास के बाद। वैसे तो मास्टर प्लानिंग धनी की पहले से थी, पर कारण किसी न, महाकारण तो वही है, पर कारण किसी ना किसी को तो बनाया ही जाता है। तामसी सखियों की इच्छा पूरी नहीं हुई। क्यों? क्योंकि जो माया में बल लेके खड़ा रहेगा, खेल की, खेल से उसका, खेल में मन भीगा ही नहीं उसका, कभी हमेशा धनी में ही भीगा रहा, तो उनकी खेल की इच्छा पूरी नहीं हुई। और बड़ा सुंदर श्रीमुखवाणी में लिखा गया है कि अब जागनी के ब्रह्मांड में तामसी सखियां लास्ट तक रह गई हैं, उनकी इच्छाएं बिल्कुल पूरी करके लेके जाना है। इस बार माया में भिगो भिगो के Rajji ने उनको रखना है कि तुम्हारी इच्छाएं पूरी नहीं हुई थी ना, अब अच्छे से पूरी कर लो, ताकि फिर से तो आने का सवाल ही पैदा नहीं होता। सुंदर साथ जी कहते हैं बांसुरी की मधुर ध्वनि जो सुनी ना, वो हम सुंदर साथ ने गोपियों ने सुनी, पर तान तो हर, हर एक ने सुन ली थी, पर ध्वनि पे नाम हमारा था। उस ध्वनि में एक एक पे ऐसे लगता था हमारा नाम लिखा हुआ है। और सुंदर साथ जी बारह हजार ने तन नहीं छोड़े हैं वहां पर, छत्तीस हजार तन, कितनी होगी ब्रज की जनसंख्या उस समय पे, और उसमें छत्तीस हजार सखियां, बारह हजार तो ब्रह्म सृष्टियां और चौबीस हजार ईश्वरी यानी कि कुमारिका सखियां भी जिनमें थी, वो भी तन छोड़ छोड़ के पहुंच गई। तो सोचिए इतनी सी पॉपुलेशन में थर्टी सिक्स थाउजेंड अपना शरीर छोड़ दें तो कितना शोर हुआ होगा, कितना रो रहे होंगे, कितना शोर कर रहे होंगे, कहीं मेरी पत्नी भी ना चली जाए, कहीं इनकी माता भी ना चली जाए, कैसा कोलाहल वहां पे हो रहा होगा। पर हमें कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। सुंदर साथ जी कहते हैं कुछ तो अपने ब-, हाथों में बर्तन लेके गाय का दूध धो रही थी उस समय। इससे ये भी पता लगता है हम कौन-कौन से कार्य किया करती थी। प्रियतम की बजाई हुई बांसुरी की आवाज सुनी तो कहते हैं इतना विरहा आया कि दूध का बर्तन हाथों से छूट गया और चल पड़ी, ना इधर ना आओ देखा ना ताओ, ना इधर ना उधर, दसों दिशाओं में कुछ दिखाई नहीं दे रहा, कुछ और सुनाई नहीं दे रहा, उसकी मनमोहिनी सूरत आँखों में है और वो बांसुरी की ध्वनि कानों में कि मेरा नाम लेके मेरा प्रियतम आज पुकार रहा है। तन छोड़ के भाग जाती हैं सुंदर साथ जी, छूट के गिर जाते हैं बर्तन। कोई अपने घरों में काम कर रही थी, पति ससुर वहाँ खड़े हुए हैं, बांसुरी की मधुर स्वर लहरी सुनी, इतनी भाव विह्वल हो गई। सुंदर साथ जी आज भी बज रही है। हम ही वो गोपियाँ हैं, वो कोई और नहीं है। ये हाँ, इनमें से शायद कोई एक हम भी थे, मेरे बारे में लिखा गया, यही सोचिएगा। हर सुंदर साथ उसने पति और ससुर को देखा ही नहीं, मेरे सामने खड़े हैं, उसको कुछ, कुछ दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि अंतर्दृष्टि खुल चुकी है। बाहर की दृष्टि में पूरा संसार धुंधला हो चुका है। अब उसने ऐसे धक्का मारा क्योंकि अंग क्या कर रहे हैं अब उसको होश नहीं है, और चल पड़ी अपने प्रियतम से मिलने की डगर की ओर। डगलू भरे उसने और तन छोड़ दिया। सुंदर साथ जी कहते हैं हम, हम सखियों के बारे में तो तीन बताए गए हैं कि तामसियां, राजसियां, स्वांसियां क्या कर रही हैं। ईश्वरी सृष्टि ने एक पल भी नहीं सोचा, उसी समय तन छोड़ के निकल पड़ी। वैल्यू उसको पता होती है जो चाहता है मेरे साथ लीला हो, पर उसके साथ हो नहीं रही होती। वैल्यू उनको नहीं होती जिनके प-, जिनके साथ हो रही होती है। आज भी यही हाल है। जीवों से पूछिए जिनको प्रेम मिलता नहीं है ऐसा, ईश्वरी सृष्टि से पूछिए जो हकीकत से आगे प्रवेश नहीं कर सकती हैं। हम सुंदर साथ को वो सौभाग्य प्राप्त है, पर हम बहाने बनाकर बैठे रहते हैं। हम ही हैं वो गोपियाँ जो ऐसे छोड़ छोड़ के निकली थी। कहते हैं कोई सखी अपने पति से बातें ही कर रही थी, खड़े होके अपने पा-, बालक को साथ में दूध भी पिला रही थी, और उसने क्या किया, कानों में अक्षरातीत के द्वारा बजाई हुई बांसुरी बजी भी कैसे है। सुंदर साथ जी, हम अपना एंगल तो हर बार देखते आए हैं कि हमने ऐसे तन छोड़े, हमने ऐसे किया, हमने पति को ऐसे किया, हमने गाय के दूध धोते हुए ऐसे किया। उधर अक्षरातीत का क्या हाल हो रहा है, कभी कैमरे का एंगल उधर भी सेट करके देखते हैं। योग माया में खड़े कोई सखी उनको वहाँ दिखाई नहीं दे रही अपनी। पहली बार ऐसा हुआ है, आज तक उसके बाद कभी नहीं हुआ सुंदर साथ जी, यदि आपने नोट किया हो तो। पहली बार और आखिरी बार ऐसा हुआ है जब अक्षरातीत तन से भी थोड़े से क्षणों के लिए दूर गए हो। हालांकि उन्होंने लिखा है तुम हर एक गोपी के अंदर मैं सूक्ष्म रूप से समाया हुआ था, पर फिर भी प्रत्यक्ष रूप से वो विरहा भी मुझसे सहन नहीं हुआ। मुझे कल्प के बराबर लगा कि तुम काल माया में हो, मैं योग माया हूं में हूं इस समय। पहली और आखिरी बार ऐसा हुआ है, उस पे क्या बीत रही है सुंदर साथ जी, जरा उनके बारे में भी सोचिए। इसीलिए तो उनकी बांसुरी में वो सुनाई दे रहा है कि वो खींच रहा है, अब नहीं रुका जाएगा। क्या आकर्षित कर रहा है, उनके दिल का दर्द भी आकर्षित कर रहा है। सुंदर साथ जी कहते हैं बालक छूट के गिरा, पति की छाती पे पैर रख के आगे बढ़ गई, क्योंकि बाहर की आंखों से दिखाई देना बंद हो गया है। कोई भोजन परोस रही है, प्रियतम की बांसुरी पे अपना नाम सुनते ही एक पैर थाली में और एक पति के ऊपर। वही पति है सुंदर साथ जी जिसकी आज तक सेवा कर रहे थे। कहते थाली की आवाज गूंज रही है पूरे घर में, था, इतनी जोर से थाली गिरी है कि उसकी खनखनाहट पूरे घर में गूंज रही है, पर गोपी को कुछ सुनाई नहीं दिया, यानी मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया। बहुत तेजी से जाते हुए जो सामने आया उसको धकेलते हुए निकल पड़ी हैं, अब कोई नहीं रोक सकता। ये समय यहाँ भी आएगा, जब तक ब्रज का वो समय यहाँ नहीं आता, इतना प्रेम प्रियतम के प्रति नहीं फूटता अंदर से, तब तक सुंदर साथ जी यहाँ से भी वो भी काल माया थी, यहाँ भी अभी भी हम काल माया में ही हैं। उस समय तो नींद में थे, इस समय तो पूर्ण जागृति की अवस्था में जाएंगे तो सोचिए कैसे जाएंगे, कोई सुध नहीं रहेगी, ये वाणी बेसुध कर देगी, सब कुछ दिखाई देगा, हाथ चलते रहेंगे। परमहंसों को देखा है हमने ये करते हुए, हाथ चलते रहेंगे पर उनके दिल को यहाँ का कुछ दिखाई नहीं देगा, क्योंकि दिल पिया के चरणों में अर्पित हो चुका होगा। कहते हैं जो कुमारिका सखियां, जो कुमारिका सखियां चाहती थी हमारे पास लीला हो, वो तो कहते बांसुरी की आवाज सुनते घरों से निकल पड़ी, उनको कितना वियोग है। बावन दिन से लेकर नहीं जा रही गोपियां अपने साथ, हम तो चाहते थे लीला हो, पर ये क्या, ये तो बांसुरी बजनी भी बंद हो गई। ना कहते उनको अपने अंगों की सुध रही, ना उन्होंने कोई देर की। हमने देर की, हमने तो पक्का की सुंदर साजी, हम तो उनमें से हैं जो बेहोश होके बैठी रहती थी। कहते हैं बहुत सुंदर इनके बारे में श्री मुखवाणी श्री रास में लिखा गया है, वेण सांभलता रे वाला तणी एणे वेग मां ना कीधो रे भंग। इन्होंने वेग में कोई भंग नहीं किया, इन्होंने कोई देरी नहीं की। हमारी तरह मैं स्नान, मैं ये सिंगार कर लूं, मैं ऐसे कर लूं, लोगों के बारे में सोच लूं, नथिंग, नॉट एट ऑल।
भागी चली गई और कैसे तन छोड़ दिया। और ऐसा कुछ नहीं है सुंदर साथ जी, यहाँ पर चाहे तामसियों ने पहले तन छोड़े हों, क्या क्या किया उन्होंने। कहते हैं सुखदेव जी ने कहा है, हम गोपद वच के बारे में तो बहुत समय से जानते हैं। गोपद वच क्या होता है, जैसे गांव गाय के बछड़े का खुर होता है ना, गाय का खुर भी नहीं बोला यहाँ, गाय का खुर थोड़ा बड़ा ना हो जाए, उसके बछड़े का जो खुर, उसका पैर होता है, छोटा सा खुर होता है उसका नीचे, कहीं गाय का खुर बोल देते बड़ा ना हो जाए, ऐसे हमने जैसे कहते उसका गड्ढा हो जाता है ना, जैसे वो बछड़ा चलता है, तो गोपद वच के समान उसको क्रॉस करने में एक पैर इधर एक पैर उधर रखने में कितना समय लगता है, उतने समय में हमने तन छोड़ के हम उनके पास पहुंच गए सुंदर साथ जी। और एक और एग्जाम्पल सुखदेव जी ने दिया, ये मैंने पहले मुझे नहीं ध्यान था इसका, मैं, मैंने कभी पढ़ा ही नहीं था इसको अच्छे से। कहते हैं त्राटक डेरे त्रटका करिया काई बंद हता जे संसार। कहते हैं जैसे घास के तिनके को, तिनके को तोड़ना कितना आसान होता है, घास के कोई बड़ा हो तो उसको टाइम लगे, जोर लगे, घास के तिनके के जैसे टुकड़े टुकड़े पल में कर दिए जाते हैं ना, एक पल में गोपद वच को पार कर लिया जाता है, या घास के तिनके के टुकड़े कर दिए जाते हैं ना, उतने पल भर में सारे बंधन छोड़ दिए हम सुंदर साथ ने, हम गोपियों ने। देखा ही नहीं मेरा किससे क्या नाता है। तामसी सखियां कहते वो हैं, बहुत सुंदर लिखा है ये, तामसी सखियां वो हैं जिन्होंने सांसारिक सारे कार्य बेस्ट तरीके से निभाते हुए भी अपने हृदय पर, मतलब बेस्ट हैंड्स चल रहे हैं उनके, ये मशीन अति सुंदर चल रही है माया के, कोई शिकायत नहीं है, पर हृदय में माया को प्रवेश नहीं होने दिया उन्होंने। प्रियतम के प्रेम में संसार को छोड़ने में एक पल भी नहीं सोचा, एक पल भी देरी नहीं की, क्योंकि दिल में थोड़ी सी माया होती उतना समय लगता है। सुंदर साथ जी सोचिए, हम कहते हैं तामसी सखियां पहले पहुंच गई, राजसी थोड़ा लेट हो गई, और स्वासी तो बहुत ही लेट हो गई, है ना। तो आज सुंदर साथ जी कितना माया का प्रभाव है उनपे, कितना था, किसी ने एक पल लगाया, किसी ने दो, किसी ने तीन, आज कितने पल, कितने क्षण। आज भी पिया के बारे में उन पर एंगल सेट करके देखिए, कितने बरसों से इंतजार कर रहे हैं, कब विरहा की उस स्थिति में हम पहुंचेंगे।
बांसुरी तो आज भी वो वैसे ही बजा रहे हैं और हर, हर पल हर घड़ी जागनी रास के लिए पुकारते हुए। पहले तो आधी नींद आधी जागृति की रास के लिए पुकारा था, तब भी हम फटाफट पहुँच गए थे। आज जागनी रास के लिए पुकार रहे हैं, तब भी हम उन तक पहुँच नहीं पा रहे। सुंदर साथ जी, आज पहले तो शाम को मिला करते थे, आज ब्रह्मवाणी के रूप में 24/7 हमारे पास रहते हैं वो, पर हम उनके पास उस वृंदावन में जहाँ हमने अपने घर की सेवा पधराई है, अपने हृदय में जो हमारे हृदय में वो वृंदावन बनाकर बैठे हुए हैं, हम उसको विजिट ही नहीं करते हैं। सुंदर साथ जी कहते हैं कोई सखी अपना श्रृंगार कर रही थी, उसी समय बांसुरी की ध्वनि उसको सुनाई दी, जल्दी में पैरों का, गले में, गले का माथे पे इस प्रकार उसने पहना। ये कौन सी सखियां कहते हैं, एक ने आंख, एक आंख में काजल लगाया, दूसरी में लगाया ही नहीं। झूठे संसार में राजसी सखियां भी कैसे रह सकती थी, वो भी उल्टा पुल्टा करके पहुंच गई। और उसके बाद आई स्वांसी सखियां। कहते हैं स्वांसी सखियां अभी थोड़ा थोड़ा सोच रही थी। स्वांसी सखियों ने भी ये लेट, ये वैसी वाली सखियां ना समझना इनको, कहते हैं अभी घर से निकलने के संबंध में विचार कर रही थी। तो जितना विचार आज भी हम करते रहेंगे ना कि कोई बात नहीं कल समय मिलेगा, कोई बात नहीं परसों मिलेगा, कोई बात नहीं हम इस काम से फ्री हो जाएं, अभी बच्चों की शादी कर दें, अभी इससे कभी नहीं फ्री होंगे सुंदर साथ जी। अभी इनके स्कूल खत्म हो जाएं, अभी शादियां कर दें, अभी ऐसा कर लें। जितना विचार करते जाएंगे घरों के कुंडे बंद होते जाएंगे, उतना तड़प तड़प के इस संसार को छोड़ना पड़ेगा। अगर हृदय से, ऊपर से नहीं सुंदर साथ जी, कोई नहीं कह रहा घर छोड़ दीजिए, अगर हृदय से इस संसार को एक पलक में नहीं छोड़ा, उतनी मुश्किलें हमारे लिए बढ़ती जा रही हैं। सुंदर साथ जी कहते हैं परिवार अभी विचार कर रही थी और सा कोलाहल मचा हुआ है, पूरी ब्रज में शोर मचा हुआ है, सारा शोर इन पे भारी पड़ गया। सुंदर साथ जी पतियों ने रोक लिया, हाथ पकड़ लिए, सगे संबंधी एकत्रित हो गए, तुम अपनी पत्नी को बचा लो। सारी चली गई, जो जो बांसुरी बजकर वृंदावन जाया करती थी सारी चली गई और दरवाजा बंद कर दिया गया, घर का दरवाजा बंद कर दिया गया। पतियों ने हाथ पकड़ लिए, जाने से रोक दिया। अब, अब उनके अंदर क्या हो रहा है, कहते हैं ये दुष्ट लोग हमें जाने क्यों नहीं दे रहे, इनको शायद पता नहीं है कि किसके पास जाने से हमें रोक रहे हैं। इस संस बहुत सुंदर ये ब्रह्मवाणी में चौपाइयां जो आई हैं ना स्वांसी सखियों के लिए, कहते हैं धिक्कार है इन लोगों को जो प्रियतम के पास जाने से हमें रोक रहे हैं।
तो आज भी सुंदरसाथ जी रोका तो जाता है, पर स्वांसी सखियाँ नहीं रुकी, हम रुक जाते हैं। तब तो तन छोड़ के जाने का प्रावधान था, आज तो तन छोड़ के जाने को बोल भी नहीं रहे। आज तो कह रहे हैं ब्रह्मांड को छोड़ के थोड़ी देर चितवनी में बैठ के मुझसे मिल लो, मैं बांसुरी बजा रहा हूँ। चितवन में बैठ के मेरा दीदार कर लो, मुझसे मिल लो, और वो भी पूर्ण जागृति की लीला, पूर्ण जागृति की रास तुम्हारे साथ मैं खेलने के लिए तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। कहते मेरे स्वांसी सखियाँ कहती हैं मेरे अंदर प्रचंड ज्वाला धधक रही है, अब मैं क्या करूँ। रोती हैं, कलपती हैं, तड़प तड़प के शरीर का अंत कर देती हैं कि मेरा शरीर तुमको चाहिए, मेरा शरीर तुम रख लो, पर मेरी आत्मा अब नहीं रुक पाएगी। और स्वामी जी ने बहुत सुंदर लिखा है कि सात्विकी सखियाँ जो होती हैं ना, उनके भी अंदर तीव्र विरहा होता है सुंदरसाथ जी, उनके अंदर ऐसा नहीं है तामसी सखियों से कम है। तो इसमें लिखा है उन्होंने, विरहा और तामस के मिलने का अभिप्राय क्या है। विरहा तो तीव्रतम था ही और उनको रोका भी जा, जा रहा था, उनको लगा हमारा मर जाना ही उचित रहेगा, इस तन को खत्म कर देना। सात्विकी सखियों की बहुत सुंदर उन्होंने इंट्रोडक्शन जो दी हुई है ना, वो कहा हुआ है राख से ढकी उस अग्नि के ढेर के समान है। अग्नि सबके अंदर समान है सुंदरसाथ जी, विरहा की अग्नि, प्रेम अग्नि सारी सखियों के अंदर, क्योंकि अंदर क्या है, आत्मा है। आत्मा के अंदर बस वो राख से ढक गई है। किसी ये सातवीं सात्विकी सखियों के ऊपर थोड़ी ज्यादा राख हो गई है, क्योंकि जीव के स्वभाव यहाँ ऐसे मिल गए हैं उनको। और तामसी सखियाँ राख अपने ऊपर डलने नहीं देती, वो अपनी अग्नि प्रज्वलित और प्रचंड रखती हैं। बस ये फर्क है दोनों में। और जैसे ही कहते वो राख हटी, जैसे ही विरहा हुआ वो राख हटी, उनकी विरहाग्नि भी चरम सीमा पे पहुँच गई और उन्होंने भी तन छोड़ दिए। भला परम धाम की आत्मा अपने प्रियतम के बिना रह कैसे सकती है। इतनी सुंदर वर्णन किया गया। कहते शुकदेव जी ने गोपियों का वर्णन तो किया, पर कुमारिका सखियों का वर्णन शुकदेव जी भी नहीं कर पाए। जो सखियाँ व्रत रख रख के, कुमारिका सखियों ने व्रत रखे थे, कार्तिक महीने में यमुना जी में स्नान किया करती थी, परम धाम की सुरताएँ नहीं थी उनमें, पर श्री Krishna जी के रूप में। ये बहुत सुंदर एक भ्रांति है ये समाज में कि श्री Krishna जी ने उन कन्याओं के वस्त्र हरण किए, तो इस प्रकार की लीला क्यों हुई। इस ये लीला को मैं आपके साथ जरूर, क्योंकि सारी भ्रांतियों का वो किया है स्वामी जी ने, उनको दूर भगाने का पूरा पूरा। इसमें कभी भी विकार की दृष्टि नहीं आनी चाहिए सुंदर साथ जी, क्योंकि सोचिए कहाँ तामसियों की बात हो रही है, वो अपने ऊपर वो आवरण नहीं आने देती माया का, और कहाँ श्री Krishna जी जिनके अंदर पिया जी का आवेश हो। कहते हैं रास भी पढ़नी है ना, शरीर और जीव भाव से ऊपर उठकर इसका मंथन करना, नहीं तो अभी मत करना, अंदर विकार दृष्टि लेकर रास ग्रंथ का मंथन प्री रिक्विजिट होती है ना, एमएससी करनी है, एमटेक करनी है तो बीटेक करके आओ पहले, ऐसा नहीं कि टेंथ करके तुम एमटेक करने पहुंच जाओगे। प्री रिक्विजिट्स को आपको फुलफिल करना पड़ेगा। यदि आप शरीर और जीव भाव से ऊपर उठे हैं तब आप रास पढ़ सकते हैं, तब वो पूरी तरह से अंदर जाके सुख भी देगी और आनंद भी देगी। सुंदर साथ जी, अभी हम इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं स्वामी जी के ही शब्दों में, क्योंकि मेरे पिया जी ने, हमारे धनी जी ने, हमारे स्वामी जी ने जो हमको समझाया है उस पे चलते हैं सुंदर साथ जी, उन्हीं के शब्दों में पढ़कर ये देखिए। कहते हैं ये जो लीला हुई थी कुमारिकाओं की लीला, जिसके बारे में शुकदेव जी भी ज्यादा नहीं बताया जिन्होंने, ये श्री रास टीका है सुंदर साथ जी। तो इसमें कहते हैं प्राय जन साधारण में ये मान्यता प्रचलित है कि गोपियों का चीर हरण करके श्री Krishna जी ने अधर्म किया। उन कुंवारी कन्याओं को इस अवस्था में सामूहिक रूप से जल से बाहर आने के लिए कहना किसी भी दृष्टि से उचित नहीं कहा जा सकता। उपरोक्त भ्रांति का समाधान इन शब्दों में प्रस्तुत किया जा सकता है। जिस समय चीर हरण की लीला हुई उस समय श्री Krishna जी की उम्र क्या थी? मात्र दस वर्ष की थी। इस अवस्था में तो सामान्य मानवीय बालक में भी काम विकार प्रकट नहीं होता, जबकि श्री Krishna जी के तन में था कौन, ये पहचानने की जरूरत है कि उनके अंदर शक्तियां कौन-कौन सी हैं। अक्षर ब्रह्म जी की आत्मा अक्षरातीत का जोश एवं आवेश विद्यमान था। भला ऐसे स्वरूप से स्वप्न में भी वैकारिक लीला की कल्पना कैसे की जा सकती है? आवेश स्वरूप की महिमा तो जानते हैं ना सुंदर साथ जी, मूल स्वरूप जो बैठे हैं परम धाम में वही आवेश स्वरूप धारण कर यहाँ पर आए हैं सुंदर साथ जी, क्योंकि आत्मा के रूप में वो आया जो वहां फरामोशी की अवस्था में है। आपने नोटिस किया होगा सारी ब्रह्मांगनाएं फरामोशी की अवस्था में उनकी आत्म आई है, श्यामा जी फरामोशी की अवस्था में उनकी भी यहाँ आत्म आई है, और अक्षर ब्रह्म जी फरामोशी की अवस्था में उनकी भी आत्म आई, पर मूल स्वरूप पिया जी धनी जी वो फरामोशी की अवस्था में वहां पर नहीं है। और उनकी आत्म रूप में आत्मा क्या होती है, पर आत्म की प्रतिबिंब स्वरूपा होती है। उनका प्रतिबिंब यहाँ पर नहीं आया, उन्होंने एक स्पेशल स्वरूप धारण किया जो बिल्कुल मूल स्वरूप के बराबर है। बस जितना ये काल माया उनको सहन कर पाए उतना लेकर आए हैं यहाँ पे, क्योंकि अर्श की तो एक कंकरी चौदह तबक उड़ा देती है, तो मूल स्वरूप का नूर कहाँ से सहन कर पाएगी। तो जितना नूर, एक योग माया का नूर भी होता है, काल माया में सबसे कम, योग माया मिडल में, और परम धाम अनंत अपार है। योग माया का नूर अलग है, वहां भी नूर शब्द आएगा। वृंदावन की शोभा में कितनी बार नूर शब्द आएगा, पर उस नूर को परम धाम के नूर से कंपेयर नहीं किया जा सकता। और यहाँ का नूर हीरे के चमक को भी नूर कह दिया जाता है सुंदर साथ जी, सूर्य का भी नूर कह दिया जाता है। तो यहाँ की सीमा के अकॉर्डिंगली जितना नूर यहाँ की काल माया सहन कर पाए, उड़ ना जाए, उतना नूर उस आवेश स्वरूप में है, उससे ज्यादा यहाँ पर ला नहीं सकते हैं। तो मूल स्वरूप आवेश स्वरूप बिल्कुल यहाँ की सीमा के अकॉर्डिंगली यदि कहें तो सेम टू सेम है, जितना यहाँ समाया जा सके। जब अक्षर ब्रह्म जी की वासना शुकदेव जी के ऊपर स्वर्ग की सर्वश्रेष्ठ, अक्षर ब्रह्म जी की वासना क्या मतलब हुआ, आत्म? नहीं नहीं नहीं, अक्षर ब्रह्म जी की पंच वासनाएं कही जाती हैं, उनमें से शुकदेव जी भी एक हैं। हम उनका स्थान भी करेंगे, पूरा धीरे धीरे चलेंगे ताकि हर सुंदर साथ के अंदर बस जाए। उनके ऊपर स्वर्ग की सर्वश्रेष्ठ अप्सरा रंभा का प्रभाव नहीं पड़ सका, तथा जीव सृष्टि के अंतर्गत माने जाने वाले गौतम बुद्ध के ऊपर आम्रपाली जैसी अद्वितीय सुंदरी का भी कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ा। तो असंख्य ब्रह्मांडों के स्वामी अक्षर ब्रह्म के भी प्रियतम जिस तन में लीला कर रहे हों, उस तन को काम विकार से ग्रस्त माना भी कैसे जा सकता है सुंदर साथ जी। दुनिया सब कुछ कह सकती है, पर ब्रह्म सृष्टियां जानती हैं कि उनके अंदर कौन लीला कर रहा है। व्रज में आपको पता है ना सुंदर साथ जी कि ब्रह्म यानी जहां पर मेरे पिया जी का आवेश होता है, वो कुछ भी करते हैं ना यहाँ आके, उसको तो कार्य भी नहीं कहा जा, जाता, उसको लीला का नाम दिया जाता है। कार्य ब्राह्मी कार्य कहा जाता है जब उनका आवेश नहीं होता, यानी कि Mohammad साहब ने जो लीला की उसको, और जो यहाँ पर सुंदर साथ जी ग्रंथ उतरे, Mohammad साहब की लीला को तो इनमें ले लिया गया है, जो श्रीमद् भागवत यहाँ पर उतरी हैं और महेश्वर तंत्र का जो ज्ञान आया यहाँ पर, उनको क्या कहा जाता है? ब्राह्मी कार्य, क्योंकि उसमें तो परम धाम की कोई भी शक्ति नहीं है। Mohammad साहब में अक्षर ब्रह्म की आत्म परम धाम से आई हुई है, पर बाकी जगह तो परम धाम की कोई शक्ति नहीं, वहां पर जोश से उतरती हैं सुंदरसाथ जी। ये सारे जो ग्रंथों के नाम, कबीर जी की साखियां, बीजक, ये जोश के द्वारा उतारे हुए ग्रंथ कहे जाते हैं। और कहते हैं ये श्रीमुखवाणी में लिखा हुआ है कि Ved पहली बार नहीं आए हैं इस दुनिया में, हर ब्रह्मांड में आते हैं वो, करोड़ों ब्रह्मांड बनते हैं, हर ब्रह्मांड में Ved का जरूर ज्ञान आता है। और कदीम से जब से ये खेल बनता रहा है तब से Ved आते हैं और उनमें देखिए क्या क्या लिखा होता है सुंदरसाथ जी। वेदों के हम श्री बीतक साहब में जो पढ़ रहे हैं, हरिद्वार की बीतक, उसमें बताया जा रहा है पार ब्रह्म की ओर बिल्कुल पूर्ण इशारा करते हैं, कहाँ पार ब्रह्म है, कहाँ क्या होती है ये सारी सृष्टियां, क्या योग माया होती है, सब तरफ इशारा करते हैं। पर आज तक do we can we imagine this importance, महिमा ऑफ Tartam Waani सुंदरसाथ जी? इसने खोले हैं वो सारे भेद, नहीं तो Ved तो अरबों खरबों अनंतों ईयर से, सालों से, वर्षों से यहाँ आ रहे थे, कोई नहीं खोल पाया आज तक, किसी ग्रंथ को नहीं खोल पाया। कहते जब्राईल आता है, हर बार आता है, पर ब्रह्म की तरफ इशारा करके जाता है, हर बार कोई समझ नहीं पाता उन इशारों को। इस बार वो सारे इशारे खोल खोल के पिया जी बता रहे हैं। श्री Krishna जी के तन में विराजमान अक्षरातीत का आवेश, बारह हजार गोपिकाओं के रूप में विद्यमान ब्रह्म सृष्टियों के साथ प्रेममयी लीला तो करता था, किंतु खेल का आनंद लेने के लिए अक्षर ब्रह्म जी ने स्पेशली धारण की है चौबीस हजार सुरताएं, जिनको क्या कहते हैं, कुमारिका सखियां या फिर ईश्वरी सृष्टि। वो पहले कभी नहीं होती थी, तो वेदों में भी उनका जिक्र कभी नहीं हुआ करता होगा, क्योंकि ईश्वरी सृष्टि तो अभी धारण की है। बिल्कुल ये खेल देखने के लिए ब्रह्म सृष्टि जैसे ही परमधाम से उतर रही है, इधर अक्षर ब्रह्म की सत्स्वरूप, अब तो अक्षर ब्रह्म भी नहीं कह सकते, अब तो हमें इन पर्टिकुलर पता है कि सत्स्वरूप ब्रह्म ने धारण की है, उन्हीं के हृदय के अंतस्करण का सबसे ऊपर जो भाग है, जिसको जिनकी शक्ति मूल माया है और जो स्वयं सत्स्वरूप ब्रह्म है, उन्होंने चौबीस हजार सुरताएं धारण की। और अभी भी आप नोटिस कीजिएगा, इस पूरी लीला में अभी भी वो सुरताएं बैठी बैठी देखने का आनंद ही लेती हैं, धनी नहीं खेलते उनके साथ, वो नहीं लीला करते। हमारे पिया ना हमारे साथ किसी को करने देते हैं, ना स्वयं किसी के साथ लीला करते हैं। रास लीला में चलेंगे, एक एक बात को समझेंगे कि एक ही तन में एक ब्रह्म सृष्टि की सुरता, दो ईश्वरी सृष्टि की सुरता क्यों डाल दी उन्होंने एक ही तन में? क्या वहाँ तनों की कोई कमी है? योग माया भी तो बेहद है, जहाँ बेहद है क्या छत्तीस हजार तन नहीं बनाए जा सकते थे? कोई कमी पड़ गई थी वहाँ पे? क्यों बारह हजार में ही इन चौबीस हजार को भी स्थान दे दिया गया? आखिर ऐसा क्यों हुआ? कितना लाड पिया हमसे करते हैं, एक एक लीला के पीछे इतना प्रेम छुपा हुआ है पिया जी का कि क्या बताएँ। सुंदर साथ जी कहते हैं इनके साथ लीला नहीं होती थी, इसलिए कुमारिकाओं ने अपने साथ लीला कामना से व्रत किया, यमुना जी में स्नान करने लगी। बहुसंख्यक कुमारिकाओं द्वारा, बहुसंख्यक क्यों कहा? क्योंकि ये ब्रह्म सृष्टियों से भी ज्यादा संख्या में है। कई दिनों तक यमुना जी में स्नान करती रही। जिस प्रेममय लीला की आकांक्षा रखती थी उसके लिए तो समर्पण की भट्टी में तप कर कुंदन बनना पड़ता है। ये हमारे लिए भी सिखापन है, किंतु इस दृष्टि से कुमारिकाओं के द्वारा भूल हो रही थी। तो सुंदर साजी इस तरह के उपवास करने से तो नहीं मिल पाता जब तक कुमारिकाएँ शरीर भाव से परे होकर आत्मिक दृष्टि से सर्वस्व समर्पण का भाव नहीं लेती, तब तक प्रेम के क्षेत्र में सिद्ध हस्तता प्राप्त नहीं हो सकती थी। एकांत, ये बहुत सुंदर प्रेम और वासना में इसको नहीं तोलना है, पूरी रास को इस शरीर के विकारों से, भावों से ऊपर उठकर इस रास ग्रंथ को पढ़ना, मंथन करना शुरू कीजिएगा। ये दिखाने का केवल एक ही पर्पस था कि रास की रामतें पढ़कर उसको शरीर भाव से नहीं तोलना, क्योंकि सूक्ष्मता भी बढ़ती जाती, वहाँ ऐसे तन नहीं होते जैसे कि यहाँ पर होते हैं काल माया में, योग माया में और सूक्ष्म हो जाता है। यहाँ तक कि कहते स्वर्ग बैकुंठ आगे जाते जाओ सूक्ष्मता बढ़ती ही चली जाती है, और परम धाम में तो बहुत सूक्ष्म हो जाता है। इतनी सुंदर ये लीलाएँ। और एक बात और मैं बहुत समय से सोचती थी, ये आगे जाकर आएगा, एक अंतर ध्यान की लीला आएगी सुंदर साथ जी, उसमें आएगा जोश लियो खींच कर। तो एक साल से मैं यही सोचा करती थी, बहुत अंदर चलता था, दो तीन सुंदर साथ से डिस्कस भी किया था, Rajji ने जोश ही क्यों खींचा, आवेश क्यों नहीं खींचा उनमें से, वाई नॉट.
जोश खींचने का क्या पर्पस था, आवेश क्यों नहीं खींचा, उसका उत्तर एक किताब में मिल चुका है। तो ये नई नई चीजें जो साथ में पता चलती जा रही, शायद इसीलिए श्री कृष्ण त्रिधा लीला फिर से शुरू हुई होगी। जरूर कुछ ना कुछ रह जाता है और हर बार रहता ही रहेगा, क्योंकि पिया की वाणी है ही ऐसी, हर बार जितना जितना डूबेंगे उतना उतना नीचे जाएँगे और उतना उतना सुंदर साथ जी हर हर बूंद मोती नहीं बन सकती, पर हम सबको अब मोती बनने की ओर अग्रसर होना है। पिया जी हम पर वो विरहा का और प्रेम के आवरण चढ़ाएँगे और हमारी ब्रह्म सृष्टियाँ वो बूंद हैं जो मोती बन सकती हैं, जिन पे शाइन आ सकती है इस काल माया में भी। इसलिए पीछे ना रहिए। आप सबके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। And the very very important note, very important point to be noted, मैं कोई विद्वान नहीं हूँ सुंदर साथ जी, ना ही मैंने बहुत वाणी पढ़ी हुई है, इसलिए मुझसे गलतियाँ होती रहती हैं। आप ये मत समझिएगा कि मुझे सब आता है, मुझे कुछ भी नहीं आता। यदि कोई प्रश्न हो तो आप विद्वान ज्ञान वाले सुंदर साथ जी से पूछ सकते हैं, वो ज्यादा अच्छे उत्तर दे पाएँगे आपको। प्रणाम जी। और अभी हेमंत भाई आपके कुछ प्रश्न थे, तो ईगो का मैं आपको बता देती हूँ। अहंकार योग माया में नहीं होता है, अहंकार यहाँ होता है, और जो अहंकार स्वरूप वहाँ लिखा हुआ है that is not equal to ego, क्योंकि हक की मैं भी एक कही जाती है, धनी जी की मैं, वो धनी जी का अहंकार नहीं होता, वो धनी जी का प्रेम होता है। जब यहाँ की मैं हक की मैं में बदल जाती है तो तू ही तू, मैं ही मैं में कोई फर्क नहीं रहता, तो ये वो मैं होती है। और वैसे भी कहते हैं जब यहाँ कोई काम करना हो ना तो अच्छा मैं ऐसे कर देती हूँ, तो उसमें ईगो नहीं होती है। तो मैं and ego are few differences are there in both. तो वो अगर आपका कोई और प्रश्न हो और आप अभी कंफर्टेबल हो तो आप पूछ सकते हैं हेमंत भाई जी। और अगर कोई और सुंदर साथ जी का, डिंकल जी जो नए सुंदर साथ स्पेशली बैठे हैं, कोई प्रश्न हो तो जरूर पूछ सकते हैं। प्रणाम जी। कर दे। हाँ जी, तो उन्होंने पूछा था, हेमंत भाई जी का प्रश्न था, श्री Rajji के नूरी तन का नाम श्री कृष्ण जी लिखा गया है, श्री श्यामा जी के नूरी तन यानी योग माया में जब हम पहुँचे हैं तो श्री राधिका जी लिखा गया है, पर सखियों के तनों के नाम क्यों नहीं लिखे गए? तो उनके नाम भी कहते ब्रज जैसे सेम ही थे या अलग हो गए थे? तो बिल्कुल उनके नाम भी सेम थे, Krishna जी राधिका जी, पर बारह हजार नाम तो नहीं लिखे जा सकते ना यहाँ पे, तो उनको लिस्ट नहीं किया गया यहाँ कि इंद्रावती जी का नाम मानक दे करके आता है, उनका स्पेशली बताया गया, बाकी भी थे। पर जब रास का वर्णन किया जाता है ना सुंदरसाथ जी, रास का वर्णन जब रास ग्रंथ में किया जाता है तो ब्रज वाले नाम यूज नहीं किए जाते उसमें। इसका, इसका भी एक बहुत सुंदर कारण है। फॉर एग्जाम्पल, हमारे घर में एक कस्टम है सुंदरसाथ जी, सपोज है नहीं ऐसा, सपोज हमारे घर में एक बच्चा जब पैदा होता है उसका नाम तीन महीने तक रखना अच्छा नहीं समझा जाता, उसको गुड्डू ये ऐसे करके ही पुकारा जाता है। फॉर एग्जाम्पल तीन महीने बाद उसका नामकरण हो जाता है आत्मन, ठीक है, पैदा होने के तीन महीने बाद। अब वो दस साल बारह साल का हो चुका है, तो बारह साल के बाद जब मैं उसकी बात करती हूँ कि जब आत्मन एक महीने का था ना, तब तो उसका नाम आत्मन था ही नहीं, तब तो वो गुड्डू था, तब तो वो आत्मन नहीं। जब आत्मन मेरे गर्भ में था ना, आत्मन नहीं था उसका नाम उस समय, पर अब उसको आत्मन नाम से ही पुकारा जाएगा। जब, जब हम ऐसा कर रहे थे ना, जब वो डेढ़ महीने का हुआ आत्मन, तो वो ऐसा करता था, तब तो वो आत्मन नहीं था, तीन महीने बाद उसका नाम आत्मन हुआ था। तो अब जब ग्रंथ उतर रहे हैं ना हमारे, जब वाणी उतर रही है, तब तक अच्छा ये नाम कब रखे गए सखियों के, सखियों के नामकरण हुआ कब? इंद्रावती बाई, सुंदर बाई, ये नामकरण when, when did it happen, कब उनका नामकरण हुआ? नामकरण संस्कार कहते हैं ना हम, नेमिंग सेरेमनी कब हुई हमारी, ये हम अगली बार करेंगे, इसी प्रश्न से करेंगे, ठीक है। प्रणाम जी, बहुत सुंदर है ये, हमारे मेन उसमें मीटिंग में भी ये प्रश्न आया था। प्रणाम जी, बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी।
नाम थे Krishna राधा जी और हम सब सखिया के, तो वो योग माया में काल माया का नाम क्यों आया उधर? नाम, नाम तो तन का था,
जी बिल्कुल
नाम तो तन का था, तो काल माया में ही रहना चाहिए, तो उसको योग माया में, अ, Krishna जी राधिका जी कैसे ले गए, क्यों ले गए? उसका कोई है कि सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए ही, ही वो, अ, हम नाम लेते हैं?
जी, it's for understanding as well. और योग माया में भी Krishna तत्व होता है वहाँ पे। योग माया में नूर तो होता है, परम धाम में नूर तत्व होता है, योग माया में एक तत्व का नाम भी Krishna होता है, तो वहाँ Krishna ऑलरेडी तत्व है, तो वहाँ पे Krishna नाम ऑलरेडी पहुँचा हुआ है।
तो अभी काल माया के नाम से उनको रेफरेंस दिया जा रहा है कि ये Krishna जी और ये राधिका जी, हालाँकि वहाँ पे वो रास बिहारी जी हैं, जो उस तन को एक्चुअली नूरी तन को जो नाम दिया गया ना, वो रास बिहारी का नाम दिया गया है। और जो ब्रज अखंड होगी उसको बाल मुकुंद जी का नाम दिया गया है। एक्चुअली में ये समझने के लिए हम यहाँ Krishna जी और राधिका जी कह रहे हैं भाई। और बारह हजार सखियों के भी ये योग माया में नाम पहुँचता ही नहीं है एक्चुअली में। ये श्री मुखवाणी में लिखा हुआ है, योग माया में काल माया का कोई शब्द नहीं पहुँचता, तो परम धाम में तो कहाँ से पहुंचेगा। इसलिए परम धाम में भी कोई नाम नहीं होते हैं। इंद्रावती बाई, सुंदर बाई, ये परम धाम में नहीं होते। काल माया में संबोधन करने के लिए, क्योंकि यहाँ हम नामों के बिना समझ नहीं पाते हैं, तो that's why we have we have named the sakhis कि ये ऐसी हैं, ये वो वाली हैं, उनके बिना हम समझ नहीं पाएँगे। For reference. I hope it's little clear.
Yeah, yeah. Thank you. <laughs> Thank you for explaining this.
Thank you Pranam ji. और yes, you are doing it very deeply, congratulations. Please go through this. और आप जरूर नीलम और दीप्ति जी और डिंकल जी की हेल्प कीजिएगा प्रश्न बनाने में, पर ऐसे वाले नहीं जो सबको आते हों। प्रणाम जी। <laughs> जी।